हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम Mahesh Bhaskar है। आज जो बेसिकली क्लास अपन डिस्कस करेंगे वो जूनियर अकाउंटेंट के सिलेबस को लेकर। दूसरी बात है कि जूनियर अकाउंटेंट में आपको प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए। तीसरी बात यह है कि जूनियर अकाउंटेंट के जो नोट्स हैं या बुक्स हैं वो कौन से स्टैंडर्ड बुक्स आप फॉलो कर सकते हैं या कौन से नोट्स आप फॉलो कर सकते हैं। अगली बात यह है कि सिलेबस को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट के कुछ कन्फ्यूजन है, उसके भी अपन कुछ पॉइंट्स हैं वो देखेंगे कि सिलेबस में बदलाव होगा या नहीं होगा, या फिर अभी जो अपन सिलेबस डिस्कस कर रहे हो rpsc का सिलेबस है, जबकि आपकी एग्जाम तो अभी अधीनस्थ बोर्ड ले रहा है, तो क्या इस सिलेबस में बदलाव होगा या नहीं होगा, कुछ मुद्दे जो अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात होगी अपनी सिलेबस को लेकर। बेसिकली आपके जूनियर अकाउंटेंट का जो सिलेबस है वो दो भागों में बटा हुआ है, मतलब इसके दो पार्ट है, दो पेपर लगेंगे यूं मान के चलिए, एक पेपर अलग होगा दूसरा पेपर अलग होगा। ये मैं किस आधार पर बता रहा हूँ, पहले जब 2013 और 2015 में जब जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती आई उसमें कैसा सिलेबस था उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। अपन सारे बातें डिस्कस करेंगे सिलेबस को लेकर भी, आपके बुक्स को लेकर भी, नोट्स को लेकर भी, कोर्स को लेकर भी, कई बातें अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं सिलेबस के बारे में बता दूं आपको कि ये आपका पेपर फर्स्ट है, मान लेते हैं यहाँ पे पेपर फर्स्ट लिखता हूँ, यहाँ पे पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट है वो बहुत कॉमन है, कॉमन इन द सेंस आपने जब सीईटी का एग्जाम दिया तो भी इसे पढ़ा है, या सब इंस्पेक्टर दिया तो भी पढ़ा है, आरएस कर रहे हैं तो भी आपने पढ़ा हुआ है। ऐसा नहीं है कि आप इस पर बिल्कुल अनभिज्ञ हैं, कुछ जानते नहीं हैं। इसमें हिंदी इंग्लिश दो तो आपकी लैंग्वेज है, अंग्रेजी आएगी इसमें, हिंदी ज्ञान, वो यही पेपर है जो आपने टेंथ में पढ़े हैं। आपने उस टाइम में इंग्लिश पढ़ा है, हिंदी पढ़ा है, विज्ञान पढ़ा है। चौथा आपने कंप्यूटर देखा हो, कंप्यूटर। पांचवा जो पोर्शन है वो बेसिकली इसमें लिखा कि आपको राजस्थान का जीके देखना है, बेसिकली राजस्थान के संदर्भ में सामान्य ज्ञान आपको देखना है। तो मैथ्स आपने देखा है, गणित, और जो सिक्सवें नंबर का है ये GK, specially in the context of Rajasthan, और राजस्थान के कंटेक्स्ट में आपको जीके को देखना है। इस पर मैं बहुत ज़्यादा बात करने वाला हूँ नहीं। और जिस भी परीक्षा में बहुत सारे सब्जेक्ट आ रहे होते हैं वो एग्जाम थोड़ा सा आसान हो जाता है, क्योंकि एग्जामिनर के पास स्कोप कम बचता है क्वेश्चंस देने का। आप समझ गए होंगे मेरी बात।
दूसरा जो बेसिकली पेपर जिस पेपर आज डिस्कस कर रहे हैं, इसको जनरली कॉमर्स का सब्जेक्ट बोला जाता है कि कॉमर्स वालों के लिए एक विषय है, कॉमर्स वालों के लिए ये तैयार किया हुआ है। ये बात एक हद तक ठीक भी है और एक हद तक ठीक नहीं भी है। ठीक किस सेंस में है वो ये है कि साहब इसमें है टोटल, इसमें भी पोर्शन है, इसमें एक पोर्शन है जिसमें आपको अकाउंट्स पढ़ना है, दूसरे में आपको ऑडिट पढ़ना है, तीसरे में आपको बीएम जिसको आप बीओ बोल सकते हैं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस मेथड बोल सकते हैं। अगला आपको इकोनॉमिक्स देखना है, इसके बाद में आपको आरएसआर देखना है और फिर आपको जीएफ एंड आर देखना है। आपके दिमाग में ये आएगा कि ये सिलेबस कहाँ से आया हुआ है। ये सिलेबस RPSC की वेबसाइट का है। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो सिलेबस अपन डिस्कस कर रहे हैं जिसमें एक सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट, तीन, चार, पाँच, छः और इधर के जो छः सब्जेक्ट हैं, छः इधर के हो गए और छः इधर के, तो टोटल सब्जेक्ट आपके ट्वेल्व सब्जेक्ट हो गए, बारह। अब पहले तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि यार ये सब्जेक्ट कभी नाम ही नहीं सुना इनका, तो ये अकाउंट्स तो अपने बस की बात ही नहीं, तो कॉमर्स वाले पढ़ते हैं, ऑडिट के बारे में भी नहीं सुना हुआ है, बीएम बिजनेस मेथड के बारे में नहीं, थोड़ा बहुत इकोनॉमिक्स के बारे में सुना, बाकी इसके बारे में भी नहीं सुना है। आरएसआर जीएफआर तो बिल्कुल ही आपके लिए नई चीज़ है। कॉमर्स वालों के लिए ये तीन सब्जेक्ट हैं, पर ये तीन सब्जेक्ट सही में उनके लिए भी नहीं है। अकाउंट्स जो है जिसको आप, आप मैं लेखांकन लिख देता हूँ, लेखांकन या बुक कीपिंग, लेखांकन, वो छोटी छोटी पाँच छह यूनिट दी हुई है, उनको आपको तैयार करना है। इसका मतलब आपसे कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि अभी आप टेबल तैयार करके दिखाइए। बहुत बेसिक क्वेश्चन इस पे आते हैं। बहुत बेसिक का मतलब इलेवेंथ लेवल की जो शुरुआत होती है जहाँ से, उसकी थ्योरी के क्वेश्चन आते हैं, केवल थ्योरी के। और मेरे हिसाब से तीस पैंतीस पेज के नोट्स बनते हैं इसको अगर टू द पॉइंट पढ़ा जाए तो। देखिए टू द पॉइंट पढ़ने का मतलब ये होता है कि एक तो आपको ये बोला जाए कि बहुत एक्सपर्ट फैकल्टी है, बहुत बहुत बड़े लेवल की फैकल्टी है, वो आपको अकाउंट्स पढ़ाएंगे।
दूसरा मैं ये बोलूँ कि अगर आपको इकोनॉमिक्स पढ़ना है तो फिर भारत में सबसे अच्छे अर्थशास्त्री हैं वो मनमोहन सिंह जी माने जाते हैं, या फिर रघुराम जी राजन जो आरबीआई के पूर्व गवर्नर रहे हुए हैं, या फिर शक्तिकांत दास जो वर्तमान में भी आरबीआई के गवर्नर हैं। खूब बड़े इकोनॉमिक्स हैं, बहुत अच्छा जानते हैं इकोनॉमिक्स को। इसका मतलब तो ये है कि इकोनॉमिक्स अगर किसी को मनमोहन सिंह जी पढ़ाएं तो वो परीक्षा क्लियर करे, क्योंकि वो सबसे अव्वल दर्जे की फैकल्टी है, बहुत एक्सपीरियंस है उनको। पर हो सकता है वो आपको पढ़ाएं तो वो उस लेवल से पढ़ाएं कि आपके कुछ पल्ले ही नहीं पड़े, आप दो मिनट भी उनको नहीं सुन पाए कि पता नहीं क्या बता रहे, कितने अव्वल दर्जे की बात बता रहे। और हो सकता है इसी विषय को आपको एक पैंतीस चालीस पेजेज के नोट्स तैयार करके आपको बता दिया जाए कि इससे क्वेश्चन आ जाएगा, वो ज़्यादा कन्वीनियंट रहता होगा मेरे हिसाब से। इसलिए सबसे पहले तो ये दिमाग से ये आपको ज़रूर निकालना है कि ये जो अकाउंट्स वाले, जो लेखांकन वाला जो विषय है, या फिर ऑडिट, लेखा परीक्षा या बिजनेस मेथड, ये सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स, साथ में इकोनॉमिक्स भी, ये केवल कॉमर्स वालों के लिए है। ये बात तो सही है, पर यहाँ पे एक लेवल प्लेइंग फील्ड है। मेरे हिसाब से अगर ढंग से आप पंद्रह दिन इन सब्जेक्ट को दे देते हैं, एक दो तीन, पंद्रह दिन ही बोल रहा हूं मैं, और पंद्रह दिन का मोटा मोटा मतलब ये कि दिन में अगर आप चार पाँच घंटे, चार एक घंटे पढ़ाई करते हैं, पाँच घंटे, और पंद्रह दिन दे देते हैं तो पंद्रह दिन में ये तीनों सब्जेक्ट आपके टिप्स पे हो सकते हैं। क्योंकि हार्डली इनके जो मेरे हिसाब से इनका जो कंटेंट तैयार होगा वो सौ पेज का तैयार होगा इन तीनों का। चालीस पैंतालीस पेज का कंटेंट इकोनॉमिक्स का, खास करंट अफेयर्स को लेकर इकोनॉमिक्स और राजस्थान के इकोनॉमिक्स के बारे में कुछ चीज़ें आपको ज़्यादा पूछी जाएंगी। R S R G F and R भी कोई खास बड़ा नहीं है, पचास साठ पेज के नोट्स इन दोनों सब्जेक्ट के तैयार कर लें आप, तो मेरे हिसाब से जो दो सौ पेज में आप अगर कंटेंट तैयार कर लेते हैं इसका, तो आप कन्वीनियंट रहते हैं, आराम से इसको बार बार आप रिवाइज कर सकते हैं। पहली बात तो अपन कर लेते हैं इनको तैयार कहाँ से करना है। देखिए इसके ऊपर मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, ये आप सबको पता है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ठीक से पढ़ के जाने हैं। साथ ही साथ में अगर लगेगा ये आपको कि नहीं इनको भी बताओ, तो कई दिनों तक इंग्लिश मेरा विषय रहा, मैंने इंग्लिश पढ़ाया है। अंग्रेजी के बारे में आपको ठीक से बता दूंगा, देसी भाषा में इंग्लिश कैसे सीखी जाती है उस पर भी हम बात कर सकते हैं। हिंदी आपको पता ही है, साइंस टेंथ लेवल की आपको पूछी जाएगी। कंप्यूटर में एक ल्यूसेंट की बहुत पतली सी किताब आया करती थी, अब तो पता नहीं वो मार्केट में है कि नहीं है, उससे सारे क्वेश्चन मिल जाते थे। बहुत पतली सी तीस रुपए की किताब थी वो ल्यूसेंट की। मैथ्स, जिन बच्चों को मैथ्स का बहुत ज़्यादा डर लगता है वो अगर आप इसको स्किप करके भी चलते हैं तो कोई बहुत बड़ा ब्लंडर नहीं होने वाला होता है कि आप मैथ्स अगर कम पढ़ रहे हैं, इंग्लिश आप थोड़ा कम पढ़ रहे हैं, मैथ्स अगर कम पढ़ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि आपका सिलेक्शन बहुत दूर हो जाएगा। ऐसा कोई नहीं मिलेगा, ये तो बात मैं ऑन रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोई दावा नहीं करेगा कि सर मुझे तो बारह के बारह इक्वल कमांड के साथ तैयार है। इनमें से केवल आठ सब्जेक्ट ही तैयार होंगे, तो कितना भी अच्छा और कितना भी बहुत अच्छा धुरंधर हो, किसी की इंग्लिश बहुत अच्छी है तो उसका हिंदी बहुत कमज़ोर होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों ठीक है तो फिर विज्ञान और गणित कमज़ोर हो जाएगा, ये दोनों ठीक है तो फिर उधर कॉमर्स वाले में से कोई सा सब्जेक्ट कमज़ोर हो जाएगा। कुल मिला के आठ सब्जेक्ट आप अगर ठीक से कर लेते हैं इसमें तो आप एक अच्छी स्थिति में चले जाते हैं, क्योंकि कट ऑफ इसकी फिफ्टी परसेंट ही रहनी होती है। जब इतने सारे सब्जेक्ट होते हैं, चार महीने का समय होता है, अब इतने में बारह सब्जेक्ट कोई पढ़ भी लेगा, तैयार भी कर लेगा और फिर वो सारे क्वेश्चन भी ठीक कर लेंगे। ये सब केवल बताने के लिए, आपको झूठा मोटिवेट करने के लिए होता है, किसी के तैयार नहीं होंगे। आठ सब्जेक्ट जिसके ठीक से तैयार है उसका सिलेक्शन हो जाता है। सिलेक्शन की कुछ स्ट्रेटेजी होती है, तो आप स्मार्ट पढ़ाई बोलते हैं, वो स्मार्ट तैयार करना होता है। इस पे तो बाद में कभी बात करेंगे। इंग्लिश की शायद क्या पता मैं समस्या आपकी दूर कर भी सकता हूँ, हिंदी वाला आप बेसिकली कवर कर लेंगे। विज्ञान कैसे करना है, विज्ञान भी मेरे हिसाब से एक, अब ये किसी का प्रचार नहीं कि लूसेंट की किताब आती है जिसमें साइंस का पोर्शन दिया होता है, या फिर आप टेंथ तक की कोई किताबें अगर पढ़ के जाते हैं, इस पर मैं विस्तृत एक बार वीडियो बनाऊंगा मैं कि इस फर्स्ट पेपर को कैसे कवर करना है। हो सकता है तो किताबों के टिक बुक में कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, दसवीं क्लास की, ग्यारहवीं क्लास, उस पर टिक भी मार सकते हैं अपन। इतना पढ़ के जाएंगे तो आपका काम हो सकता है। मुद्दा इसका है, ये वाले सब्जेक्ट कितने सब्जेक्ट हैं टोटल? छः। इनके बारे में थोड़ी बात करते हैं अपन। ये तो आपको समझ में आ गया कि टोटल कितने सब्जेक्ट लिखे हुए हैं आपके, छह सब्जेक्ट लिखे हुए हैं और छह इधर लिखे हुए हैं। इसका मतलब टोटल बारह सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन ही आएगा कि सर अब ये सिलेबस बदल गया तो, देखिए लास्ट वाले जो हैं ये छह सब्जेक्ट, ये बदलने की गुंजाइश मेरे हिसाब से थोड़ी कम होती है, क्योंकि जूनियर अकाउंटेंट जिस पद के लिए जो जो पद आपको, जिस पद पे आप जा रहे हैं उसमें account, audit, book keeping, business method, R S R, G F and R का आप काम पड़ेगा, इकोनॉमिक्स ओबीसी बात है कि इनके साथ एसोसिएटेड है। ये बदलाव मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए। हालांकि देखिए आपके दिमाग में एक बात ये भी आ सकती है कि बेसिकली टीचर है आपको बता रहा है, फिर ये तो कोर्स भी लॉन्च कर रखा है इसने तो अपने ऐप पे, तो क्या पता है अपने कोर्स के लिए कुछ बता रहे हो कि हाँ ये आप कोर्स परचेज कर ले। देखिए मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, सेल्फ स्टडी जब होती है उससे बढ़िया कुछ नहीं होता है। अगर आप सही में सेल्फ स्टडी कर लेते हैं तो फिर ना तो किसी कोचिंग की ज़रूरत पड़ती है, ना किसी ऑनलाइन कोर्स की ज़रूरत पड़ती है, ना किसी बहुत आपको बड़ी एक्सपर्ट फैकल्टी की ज़रूरत पड़ती है। आप जब आप खुद पढ़ते हैं ना उससे बेस्ट कुछ नहीं होता है। वो सबसे बढ़िया वही ऑप्शन होता है कि आप खुद से तैयार कर लें। पर दिक्कत पता कहाँ आती है? दिक्कत आती है कि इन छह के बारे में आपको एबीसी नहीं पता कि ये होता क्या है। कॉमर्स वाले बच्चे तो फिर भी जानते हैं, अभी नॉन कॉमर्स वाले स्टूडेंट अब वो अब करें क्या यार, इसका कंटेंट कहाँ से मिले, नोट्स कहाँ से मिले, और नोट्स मिल भी गए तो फिर समझ में नहीं आ रहा है। हो सकता है छः महीने का टाइम मिले तो आप समझ भी पाएँ इसको, पर अब तो समय बहुत कम है। यहाँ काम आता है कि कोई आपको थोड़ा सा गाइड कर दे कि देखिए ये छह सब्जेक्ट है, इनमें से इतना इतना कंटेंट आपको तैयार करना, या कंटेंट छांट के आपको कोई नोट्स प्रोवाइड करवा दे या नोट्स बता दे तो आप कन्वीनियंट हो जाते हैं। इन छह के बारे में अगर जो स्टूडेंट सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं उनको मैं बता दूं। देखिए पहला यहाँ पे लेखांकन लिखा हुआ, लेखांकन, तो लेखांकन में दो बातें, क्या नहीं पढ़ना और क्या पढ़ना है। लेखांकन के बेसिक जो प्रिंसिपल है, बेसिक जो सिद्धांत है, बिना प्रैक्टिकल आप केवल थ्योरी पढ़ेंगे, केवल थ्योरी। इसका मतलब एक भी ऐसा परीक्षा में क्वेश्चन नहीं आएगा जहां पे आपको दे दिया जाए कि इतना माल आया, इतना माल गया, टेबल तैयार करके आप बताइए। कोई भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन यहां से नहीं आएगा। 40 पेज के अगर आप कंटेंट तैयार कर लेते हैं तो ये आपका लेखांकन तैयार हो जाता है। 6-7 यूनिट दी हुई है साफ साफ अभी जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग। सिलेबस चेंज होने की संभावना है तो सही, ये तो पक्की बात है, थोड़ा बहुत इधर उधर जरूर होगा, ये पक्की बात है। हो सकता है कि बोर्ड इसको सेम एग्जैक्टली कॉपी करके आपको प्रोवाइड करवा दे, ऐसा मंथन तो जरूर चल रहा है सिलेबस को लेकर, अभी फाइनलाइज अभी हुआ नहीं है।
पर वो बहुत बड़ा चेंज नहीं होता होगा, बहुत माइन्यूट चेंज होगा, होगा जरूर, थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ जरूर होगा। हो सकता है कि मेरी बात गलत साबित हो जाए, नहीं भी हो, पर हाँ मुझे ऐसा लगता है कि एग्जैक्टली बारह के बारह तो शायद ही मिले आपको, एक आध इधर उधर कर देंगे वो। क्या नहीं करेंगे, क्या कर सकते हैं, देखिए फर्स्ट पेपर में हो सकता है कि कुछ थोड़ा बहुत इधर उधर कर दे, पर आपकी जो जॉब की प्रोफाइल है उसमें सेकंड पेपर का तो रोल है, तो ये मेरे हिसाब से चेंज नहीं होगा। इसमें केवल आपको थ्योरी पढ़नी है, थ्योरी वाला पोर्शन तैयार करना है। ग्यारहवीं क्लास की किताब आती है लेखांकन को लेकर, इलेवंथ क्लास की कॉमर्स की, उसको आप ठीक से पढ़ लेते हैं, थोड़ी मोटी किताब है, अब वो वो ही यहाँ पे दिक्कत आ जाएगी कि उसको पढ़ने में आपको एक महीना लग जाएगा। बाकी अगर उससे आप पढ़ के उसके नोट्स तैयार कर ले तो फिर किसी से पढ़ने की जरूरत नहीं है। यस, दूसरा जो आपका सब्जेक्ट है वो ऑडिट। ऑडिट इससे आसान है खूब। आरएस मेंस में ये पेपर जो फर्स्ट है उसकी इकाई थर्ड में ये लेखांकन ऑडिट ही लिखा हुआ है, हाँ, और उसके साथ साथ आठ आठ पेज के नोट्स तैयार करके, दस दस पेज के नोट्स तैयार करके पढ़ पढ़ा जाता है उसको, और उतने में से क्वेश्चन आ भी जाता है। ऑडिट में भी आपको ध्यान रखना है कि साहब ये बहुत बेसिक थ्योरी के क्वेश्चन आएंगे यहाँ से, ऐसे पूछेगा आपसे ये ऑडिट होता है क्या, जैसे लेखांकन तो आपको ऑब्वियस सी बात है बुक कीपिंग करना। ऑडिट होता क्या है असल में? ऑडिट का मतलब इतना होता है कि जो आपने तैयार किया है, जो अकाउंट आपने मेंटेन की है वो ठीक है या नहीं है, कहाँ पे त्रुटि हुई है, कहाँ पे असल में गबन किया है, आंतरिक परीक्षण किसे कहते हैं, बाह्य परीक्षण किसे कहा जाता है, जिसको इंटरनल ऑडिट एक्सटर्नल ऑडिट बोलते हैं। बेसिक बेसिक क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे आपसे ऑडिट को लेकर भी। इसके लिए भी मैं आपको बता दूं क्लास इलेवेंथ और फर्स्ट ईयर इसमें दो किताबें आती हैं, वो आपको तैयार करके जानी है। वो पूरी तैयार नहीं होंगी, ऐसा बहुत हार्ड होता है, पर जो आपको सिलेबस में छह पॉइंट लिखे हुए हैं उनको आपको तैयार करके जाना केवल और केवल। तीसरा बीओ, बीओ कंपेरेटिवली इन सब की तुलना में सबसे आसान बीओ ही है। छह यूनिट बेसिकली लिखी हुई है, उनको आपको तैयार करना है। बीओ के लिए इलेवेंथ क्लास की किताब आप पढ़ सकते हैं, वहां से आपके क्वेश्चन निकलेंगे। अब बात करते हैं इकोनॉमिक्स की, ये इंडियन इकोनॉमिक्स पर जनरली ट्रेंड क्या है, मैं आपको ये बता दूं कि इकोनॉमिक्स वाले सेक्शन में आपको भारत के इकोनॉमिक्स की बजाय राजस्थान का इकोनॉमिक्स का थोड़ा सा वेटेज ज्यादा रहेगा। यस, भले ही भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में लिखा हुआ इंडियन इकोनॉमिक्स के बारे में, पर जरूर ध्यान रखिए इसमें आपको इकोनॉमिक सर्वे ठीक से बहुत अच्छे से करके जाना है, साथ में बेसिक इकोनॉमिक्स की जो थ्योरीज है उनको ठीक से पढ़ के जाना है। जैसे एक बहुत हॉट टॉपिक होता है बीमा और बैंकिंग वाला टॉपिक, आपको ठीक से उसकी लिस्ट में आपको बनवा दूंगा कि कौन कौन से टॉपिक अपन को पढ़ के जाने हैं इसके लिए।
इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन आपको मेजर जो फोकस रखना है वो करंट पे रखना है। अब बात आती है जिनको बारे में आपने बिल्कुल नहीं सुना होता है। एक होता है आरएसआर, जिसको बोलते हैं राजस्थान सर्विस रूल, राजस्थान सेवा नियम। दूसरा होता है जीएफ एंड एआर, इसका नाम सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम। असल में देखा जाए तो ये सब्जेक्ट आपको नौकरी लगने से पहले काम में आने वाले विषय हैं। और ये जो आरएसआर और जो जी एफ एंड आर लिखा हुआ है, ये नौकरी लगने के बाद बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मजा आएगा इसको पढ़ के। आप जब जॉब में चले जाएंगे तो आपको छुट्टियां कैसे मिलेंगी, कितनी छुट्टियां मिलेंगी, मेटरनिटी लीव क्या होती है, पेटर्निटी लीव क्या होती है, विदेश सेवा क्या होती है, जॉब में जाने के बाद कोई कितने दिनों तक एब्सेंट रह सकता है, स्टडी लीव क्या होती है आपको जनरली होता है, अवकाश कैसे मिलते हैं, बहुत अवकाश कितने प्रकार के होते हैं, कई सारी चीज़ें यहाँ पे, प्रशिक्षण कैसे होता है, ट्रेनिंग बीच में छोड़ के आ जाते हैं तो कितने रुपए आपको वापस से जमा कराने पड़ते हैं, सक्षम प्राधिकारी किसे कहा जाता है, फर्स्ट पोस्टिंग के समय आप का जो मेडिकल टेस्ट होता है उसके लिए फॉर्मेट क्या होता है, फॉर्मेट में साइन कौन करता है, पदाधिकार क्या होता है, पदाधिकार का निलंबन क्या होता है, एक व्यक्ति एक साथ कितने पदाधिकार को एक साथ होल्ड करके रख सकता है, आप मैक्सिमम कितने समय तक एब्सेंट रह सकते हो तो आपको सेवा से आपको बर्खास्त कर दिया जाता है। एक जगह से दूसरी जगह आपका जो ट्रांसफर होता है तो ज्वाइनिंग के लिए क्या रूल है, कितना समय मिलता है आपको दूसरी जगह ज्वाइन करने के लिए। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मजा आएगा इसमें आपको। पर इसका कंटेंट अवेलेबल नहीं है। इसके लिए अगर आप पढ़ना चाहें तो मैं आपको बता दूं कि डायरेक्ट अगर पढ़े तो ठीक है, अदरवाइज जो सरकारी कर्मचारी होते हैं उनको किताब उनके ऑफिस में होती है आरएसआर के नाम से, राजस्थान सर्विस रूल के, और थोड़ी टफ भाषा में लिखी होती है, इसलिए इसको समझने में थोड़ी आसानी तो नहीं रहती है। फिर भी अगर आपका इंटरेस्ट है और आप पढ़ सकते हैं तो इसको आसानी से पढ़ा जा सकता है, क्योंकि ये डिपार्टमेंट्स में किताब होती है विभागों में राजस्थान सेवा नियम की। ठीक ऐसे ही इसको लेकर आपको बहुत सारे डायमेंशन भी आपके क्लियर होंगे कि ऑब्वियस सी बात है कि आप मिनिमम कितने रुपए का चेक जारी कर सकते हैं, मिनिमम एटीएम से आप कितना अमाउंट निकला सकते हैं, वित्तीय जो स्टैंडर्ड होते हैं वो कैसे मैनेज किए जाते हैं, संचित निधि क्या होती है, आकस्मिक निधि क्या होती है, आप निधि से पैसा कब खर्च कर सकते हैं, कुल मिला के पैसा खर्च कैसे होता है, किन किन नियमों पर होता है, वो सारा का सारा अपन सामान्य वित्तीय लेखा नियम में पढ़ेंगे।
कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि ये सब्जेक्ट है छः के छः, इसमें लगभग देखा जाए तो इन तीनों पे तो सारे बराबर हैं। इसमें कॉमर्स के स्टूडेंट को थोड़ा एज मिल सकता है, थोड़ा सा वो ऊपर आ सकते हैं, पर इसमें कोई प्रैक्टिकल नहीं है। इसलिए अगर आज से कोई पंद्रह दिन पढ़ेगा तो फिर अगले पंद्रह दिन बाद में वो कॉमर्स वाले के बराबर में आ जाएगा, ये फिक्स है बात। और ये बात कोई ऑफलाइन कोचिंग में तो बोली नहीं जा रही है, तो ऑन रिकॉर्ड बोली जा रही है, जो हमेशा रिकॉर्ड रहेगी बात। परीक्षा में भी आप जब परीक्षा देके आएंगे तब भी आप देख लेंगे कि जो बात बोली वो सारी की सारी ठीक है। अब बात करते देखिए कि इसमें मैं आपकी क्या मदद करूंगा। अब देखिए वो फिर प्रचार करना हो जाता है कि देखिए कोर्स बेच रहे हैं, बेचने वो तो काम सारे व्यापारियों के ही होते हैं। इसमें देखिए क्या होगा, ये जो छह के छह सब्जेक्ट है ना, इसमें कोशिश तो ये रहेगी कि मैक्सिमम सब्जेक्ट मैं खुद ही आपको याद करवाऊं। पढ़ाना ना पर्याप्त नहीं होता है, पढ़ तो आप सकते हैं, किताब में भी लिखा हुआ है, और जो भी पढ़ाते हैं आप अच्छा टीचर उसको ज़्यादा मानते हैं कि आपकी याद हो जाए चीज़ें। आप कितने एक्सपर्ट है, कितने बड़ी फैकल्टी है, ये मैटर कम करता है कंपेरेटिवली कि सामने वाला इंटरेस्ट कितना ले रहा है उस विषय में। तो मेरा तो ऐसा मानना है कि देखिए वैसे तो अपन तो बहुत निम्न स्तर पर है देखा जाए तो, कितने सारे धुरंधर हैं, कितने सारे लोग हैं जिन्होंने बहुत लंबा समय दिया है अध्ययन और अध्यापन को। तो अपन ये कह दे कि अपन बहुत बड़े एक्सपर्ट है और अपन ये हो जाएगा वो हो जाएगा, वो तो फिर देखो शिक्षा में अगर आप आ रहे हैं और फिर आप ये कह रहे हैं तो ये मान के चलिए कि आप फिर थोड़ा गलत है कहीं न कहीं, कि ये जो मैंने करवा दिया वो इसे बेस्ट कोई नहीं करवा सकता। और ये तो देखो बात बोलते हुए भी थोड़ा सा एजिटेशन हो, हिचकिचाहट होती है, अब कैसे बोला जाता है। कुल मिला के अगर आप चाहते हैं, देखो मैंने वापस बोल रहा हूं, मैं खुद से बेस्ट कुछ नहीं होता है, आप खुद बहुत अच्छा कर सकते हैं। फिर भी आपको लगता है कि देखिए बारह के बारह सब्जेक्ट, अगर आप इतिहास भी अब उसको भूगोल भी देखिए वापस से अभी तैयार किया ही आपने, अभी जब कोई परीक्षा दिया तो एक बार तो तैयार है ही, नए सब्जेक्ट को तैयार कर लेना शायद ज़्यादा ठीक रहता है। अगर आप कहीं दूसरे टीचर की आपको लैंग्वेज समझ में आती है और आप उनसे पढ़ना चाह रहे हैं, उनसे पढ़ सकते हैं आप।
जिनसे भी आप जहाँ से भी पढ़ रहे हैं या अच्छा अच्छा लगना चाहिए। कोई ऐसा नहीं है कि साहब हमें तो इन्हीं से पढ़ना क्योंकि इनका नाम बहुत बड़ा है, नहीं, आपको किनका समझ में आ रहा है वो सफिशियंट है। इसलिए अगर आप कहीं किसी दूसरे सर से पढ़ रहे हैं तो आप पढ़, पढ़ सकते हैं, आराम से तैयारी कीजिए, फिर तो तनाव लेना ही नहीं है, उन पर विश्वास कीजिए। या आपने पहले कहीं कोचिंग कर रखी है और आपके पास नोट्स हैं तो फिर वापस पैसे भी नहीं वेस्ट करने, समय भी नहीं वेस्ट करना है। आपको मेरा समझ में आता है कि हाँ मेरा पढ़ाया समझ में आता है तो मुझसे पढ़ सकते हैं, ये लास्ट ऑप्शन है मेरे से पढ़ने का, बाकी पहले सारे ऑप्शन और हैं। अगर आप चाहें तो इसका एक वो कोर्स है जो, जो लॉन्च किया है, मतलब आज से ही, उस पर शायद एक कल से क्लास आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी। इसमें बेसिकली फोकस क्या किया मैं बताऊं आपको, लेखांकन वाला, ऑडिट वाला, बीओ वाला, इकोनॉमिक्स, आरएसआर, जीएफएनआर, इसको नीचे से चलाएंगे। आरएसआर तैयार करेंगे, जीएफएनआर तैयार करेंगे, बीओ तैयार करेंगे, इकोनॉमिक्स, जो जो सब्जेक्ट अपन तैयार कर लेंगे, पढ़ा लेंगे, मेरे हिसाब से कोई गुंजाइश रहेगी नहीं कि आपको याद नहीं हो। हालांकि देखिए दावा करना गलत होता है, एग्जामिनर है अपन, मेरी जितनी एज है उतने साल से तो एग्जामिनर पेपर बना रहे हैं, तो फिर ये कैसे दावा कर सकते हैं कि जो पढ़ा दिया उसे बाहर नहीं आएगा? ये तो सब देखो बेकार की बातें हैं। इतना बोल सकते हैं कि जो अपने पढ़ा है ना सिलेबस में, सिलेबस पूरा तैयार है, सात यूनिट है, सात तो तैयार है, जितना कंटेंट औरों को आ रहा है उससे बेहतर आ रहा है और अपन को याद है, पढ़ा वो सफिशिएंट नहीं है। इसलिए देखिए वो तो नहीं कहा जा सकता, एग्जामिनर प्रोफेसर होते हैं, प्रोफेसर को एक, एक लंबा अनुभव होता है, उन्होंने पता है कितना समय दिया होता है पढ़ाई को और उनकी कितनी झील होता है, तब वो जाके फिर professor, assistant professor, associate professor, फिर प्रोफेसर, तो वो तो एक अलग लेवल के प्राणी होते हैं। देखिए वो अपन उन तक नहीं पहुंच पाएंगे कभी भी, वो अपन से एक कदम दो कदम आगे रहते हैं। पर हाँ, अगर आप किसी परीक्षा में नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट तक का तैयार कर लेते हैं तो आप मान के चलिए कि आप औरों से एडवांस हैं। इनको अपन याद करेंगे, पढ़ना तो ठीक है, फिर भी मैंने कहा कि देखिए मैं तो कोई बहुत बड़ी कोई फैकल्टी ऐसा थोड़ी है कि मैं तो कोई स्टार फैकल्टी हूँ। अगर आप, आपको लगता है कि कोई और टीचर बहुत अच्छा करवा रहे हैं और वहां से अपन पढ़ सकते हैं तो वो उससे तो बढ़िया कुछ है ही नहीं। पर आपको लगता है कि मैं आपको याद करवा दूंगा, और ये तो ऑब्वियस सी बात है कि शायद कोशिश तो मैं करूंगा कि मेरा तो मैं बेस्ट देने का प्रयास करूंगा, पर हो सकता है कि मैं सौ परसेंट दे रहा हूँ, कोई दो सौ परसेंट दे रहा, तो फिर आपको उनको चुनना चाहिए जो दो सौ परसेंट दे रहे हैं। अपन तो कोशिश कर सकते हैं ऐसी। अगर आपको लगता है तो फिर आप ये ले सकते हैं।
अब वो बहुत सारे बच्चों ने कहा भी कि वो पहले इसकी कोर्स की जो छः सब्जेक्ट की फ़ीस छः हज़ार के आसपास रखी, तो बच्चों ने कहा कि सर इतना तो नहीं पे होगा, बहुत ज़्यादा फीस रख दी आपने। तो फिर इसको तीन हज़ार के आस, तीन हज़ार या ढाई तीन हज़ार के आसपास इसको फीस को कर दिया कि चलिए वो ठीक है ना, आप तैयार कर लेंगे इस सब्जेक्ट को, याद हो जाएंगे, इतनी श्योरिटी है बस, आगे तो ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। हाँ एक बार पढ़ लिया तो फिर आपके तैयार हो जाएंगे ये। आप चाहें तो ले सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या वो भी थोड़ा बता दूं मैं आपको। आपको प्ले स्टोर में जाके जहाँ से आप व्हाट्सअप, टेलीग्राम ये डाउनलोड करते हो, वहाँ पे आपको लिखना है Indian educator, Indian educator, इसको डाउनलोड कर लेना इस ऐप को। और इसको डाउनलोड करके आपके पास दो ऑप्शन मिलेंगे, इसमें एक लॉगिन का होगा और एक रजिस्टर का होगा। पहले आपको क्या करना है, पहले रजिस्टर करना, न कि आपको लॉगिन। और रजिस्टर में आप अपने फ़ोन नंबर दे दीजिए, कोई भी पासवर्ड है जो आपको लगे वो ऐसा पासवर्ड सेट कर लीजिए। फिर आप उसके पेड कोर्स में जाएंगे तो फिर आपको कोर्स दिखाई दे जाएगा। एक ही कोर्स अभी शायद शो हो रहा है, बाकी एक बार उसको ना डिसेबल किया क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, तो एक कोर्स आपको अभी दिखाई देगा, उस, उसको आप ले सकते हैं। और आप कहीं दूसरी जगह से पढ़ रहे हैं तो फिर पैसा वेस्ट करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। खुद से पढ़ रहे हैं, सबसे बेस्ट टीचर आप हैं, सबसे आप अपनी कमियों को जानते हैं, अपने हिसाब से कर लीजिए। मैं इतना कर दूंगा कि आपको जिसमें छः महीने लगेंगे वो काम दो महीने में हो जाएगा, और जो आपको छः महीने में याद हो रहा उसको आपको मैं डेढ़ महीने में याद करवा दूंगा, क्योंकि कंटेंट का ढूंढने का काम आपका खत्म हो जाएगा। ऑथेंटिक सोर्स जो है उससे मैं कंटेंट आपको ढूंढ के तैयार करवा दूंगा। बात समझ में आ गई होगी आपके। चलिए अब इसको मार्केटिंग नहीं माननी है बिल्कुल भी, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि फिर ऐसा सही नहीं लगता है। तो आप देख लीजिए अपने हिसाब से जैसा आपको चाहिए वैसा। आज का डिस्कशन क्या क्या रहा अपना, पहली बात तो ये कि साहब आपके जूनियर अकाउंटेंट के जो बारह सब्जेक्ट हैं इसमें सिलेबस का, हाँ एक बात और है, मान लेते हैं कि अपन ने कोर्स ले लिया और फिर कोई दो सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट नया ऐड कर दिया, उसका क्या, वो मैं पूरा करवाऊंगा। अगर आप कोई भी सिलेबस में बदलाव होता है अपने वाले किसी सिलेबस के कोर्स में, वो मैं कंप्लीट आपको करवाऊंगा, इसकी कोई चिंता नहीं है। पर सिलेबस के भरोसे डेढ़ महीने एक महीने बैठा रहना वो फिर गलत है, क्योंकि basic R S R G F and R ये हंड्रेड परसेंट रहने हैं, ये कभी नहीं बदलने हैं। इकोनॉमिक्स नहीं बदलना है, ऑडिट नहीं बदलना है, अकाउंट नहीं बदलना है, ये तो रहेंगे रहेंगे। थोड़ा बहुत माइन्यूट चेंज होता है, कुछ जुड़ता घटता है तो मैं आपको कंप्लीट करवाऊंगा, ये तो ऑब्वियस सी बात है।
समय वेस्ट करना नहीं है। ये जो पद है ये अच्छा पद है, ये छत्तीस सौ ग्रेड पे का है। अभी शायद आपके ग्रेड पे समझ में आ नहीं रही है, ये मैं समझाऊंगा जब अपन आर एस आर रूल आठ करेंगे तब आपको मैं ग्रेड पे समझा दूंगा कि ग्रेड पे असल में क्या होती है, छत्तीस सौ क्या होती है, बयालीस सौ ग्रेड पे क्या होती है, चौवन सौ ग्रेड पे क्या होती है, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे क्या होती है, फिर चौबीस सौ ग्रेड पे क्या होती है, फिर एक उन्नीस सौ ग्रेड पे भी होती है वन विभाग की। वो अपन सारी इस पे बात कर लेंगे, ये लेवल्स क्या होते हैं, ग्रेड पे क्या होती है, ये बात अपन कर लेंगे, पे मैट्रिक्स क्या होते हैं। छत्तीस सौ ग्रेड पे का मतलब ऑफिसर ग्रेड पे आप जा रहे हैं, अच्छा पद है। और कई बार आपने देखा होगा कि आर एस में जो दो सौ तीन सौ के बाद की जो रैंक है कोई जनरल में है, तो वो ये मान के चलिए कि वो अलाइड आर एस होते हैं और उनसे कहीं बहुत शानदार पद होता है। तो वहाँ पे आप कितना प्री देते हैं, फिर प्री के बाद मेंस देते हैं, फिर इंटरव्यू देते हैं, इतने सारे पेपर पढ़ने, सोलह पेपर मेंस में पढ़ने, फिर उनको लिखना, इससे बजाय आप सीधा ही फिर उसी पद पे जा रहे हैं जिस पे आर एस लग के जाते हैं। तैयारी तो देखो करनी पड़ेगी और अपने आप को चार छः महीने अच्छे से झोंक लेते हैं, फिर बढ़िया हो ही जाता है। तो कोशिश तो आप कर ही सकते हो अच्छी वाली। पद अच्छा है, दो हज़ार तेरह में भर्ती आई, चौदह तेरह चौदह में, उसके बाद लंबे समय तक भर्ती, आप सोच लीजिए तेईस आने को दस साल में एक बार, ये तो फिर गोल्डन ड्रॉप की तरह जो दस साल में एक बार टपकता है जिसको ले लीजिए, फिर दो हज़ार तैंतीस में आएगी, तब तक या तो आप ओवर एज हो चुके होंगे या फिर तैयारी छोड़ चुके होंगे। इसलिए ऐसा पद है ना वो दस साल में, जैसे एक ए सी एफ की भर्ती होती है वन विभाग में, रेंजर ए सी एफ की भर्ती, एक EO RO की भर्ती होती है, एक जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती होती है, ये भर्तियां ये दस साल से एक बार आ, एक सब इंस्पेक्टर की भर्ती, हालांकि अब तो फ्रीक्वेंट आ रही है, पर ये भर्तियां ना कई सालों में एक बार आती हैं, इनको मौका नहीं छोड़ना चाहिए था होता है। और अभी जितना आपको डर लग रहा होता है, सबको डर लग रहा है कि पता नहीं कि बारह सब्जेक्ट है, कैसे पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे, सब हो जाता है। इन छः की तो टेंशन छोड़ दीजिए, बाकी छः पे ध्यान दे लीजिए, ये तो मैं आपको ठीक से करवा दूंगा, मुझे इस बात का आइडिया अच्छे से। तो चलिए, मेरे हिसाब से आप कुछ बातें बताइए, वो कारगर लगी होंगी, नहीं लगी होती तो आपका टाइम खराब हो गया, ये मान के चलिए। अभी भी वैसे पढ़ नहीं रहे थे इसलिए टाइम आपका थोड़ा वेस्ट कर दिया। कल से इस पे क्लास अपन शुरू कर देंगे ऐप पे भी, और आपको कुछ क्लासें मैं यूट्यूब पे भी अवेलेबल करवाऊंगा, जो मुझे लगता है कि कॉमन क्लासेस, कुछ क्लासेस अवेलेबल हो जानी चाहिए, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे वगैरह अपन यूट्यूब पे सारा सारा कर लेंगे। आर एस मेन्स को लेकर आप लोगों की बहुत सारी डिमांड है, उसको लेकर मैं बताता हूँ कि आर एस मेन्स को किस प्रकार से तैयार कर लेना चाहिए, उस पर कल क्लास बनाएंगे। थोड़े से अभी इश्यू चल रहे हैं इसलिए क्लासेस बना नहीं पा रहे हैं, थोड़ी सी दिक्कतें आ रही हैं को लेकर। दिक्कतें मतलब कई बार बीमारी भी एक दिक्कत बन जाती है, परिवार में अगर कोई बीमार हो जाता है तो फिर सारा ध्यान आपका उस तरफ चला जाता है, तो आप कुछ कर नहीं पाते उस समय। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में।